जो पहली पिक्चर है वो है ईगल। फिर जो व्हाइट कलर की बर्ड है ये है क्रेन, जो मैंने आपको बताई थी कि पानी में भी जाती है ये। फिर यहाँ पे लास्ट में आप कुछ भी ड्रॉ कर सकते हैं जो आपको अच्छा लगे। वुड पिकर है, आउल है, स्पैरो है, कुछ भी आप यहाँ पे उसकी बीक को ड्रॉ कर सकते हैं जिसकी बीक आपने देखी हो या आपको पता हो। Just as birds have different type of beaks, they also eat different types of food. जैसे कि बर्ड की अलग अलग प्रकार की बीक्स होती है, ठीक उसी प्रकार से वो अलग अलग प्रकार का खाना भी खाती हैं। While some eat fruits, some eat seeds, some eat eggs, while other eat fish. जबकि कुछ जो है उसमें क्या खाती है, फ्रूट्स खाती हैं, कुछ बीज खाती हैं। सीड मतलब बीज। सम ईट एग्स, कुछ एग खाती हैं, वाइल अदर ईट फिश, और कुछ फिश खाती हैं। जैसे क्रेन है, क्रेन की लंबी चोंच होती है तो वो फिश खाती है, वो पानी में बैठ जाती है और ध्यान से देखती है, कोई फिश दिखाई दी है फौरन अपनी चोंच से उसको पकड़ लेती है। Match the birds with their food. यहाँ पर कुछ बर्ड्स की पिक्चर दे रखी है एक साइड में, और वो क्या खाती हैं उससे हमें उसको मैच करना है। इस तरीके का क्वेश्चन बच्चों जब भी कोई मैचिंग का आता है तो उसको करने का तरीका ये होता है कि या तो आपको सब लर्न है तो आप फटाफट कर लोगे, नहीं तो आपको पहले जिसके बारे में कंफर्म हंड्रेड परसेंट पता है आप पहले उसे मैच करेंगे, उसके बाद जो लास्ट में बचा हुआ रहता है उसको मैच करना आसान हो जाता है। तो यहाँ पर सबसे पहली जो पिक्चर बनी हुई है वो किसकी है, वल्चर। वल्चर बच्चों का क्या खाता है, आपने पहले भी पोएम में पढ़ा होगा, ऊपर जो स्टार्टिंग में पेज पे थी, वल्चर सारे माइस खाता है, यानी रेट खाता है, चूहे। तो हम इसको चूहे से मैच करेंगे। दूसरी जो पिक्चर है वो है बच्चों ईगल की। ईगल क्या खाता है, ईगल स्पैरो खाता है, डेड एनिमल खाता है। ये जो मरी हुई स्पैरो है ये इससे मैच करेंगे, यानी कि डेड एनिमल। फिर नेक्स्ट पिक्चर है बच्चों वो है वुड पिकर की। वुड पिकर जिसकी चोंच लंबी होती है और टुक टुक करके ये जो होल करती है ट्रंक में, तो ये क्या खाती है, छोटे छोटे इंसेक्ट खाती है, कीड़े खाती है। तो ये छोटे छोटे इंसेक्ट लास्ट पिक्चर बने हुए हैं, इससे हम इसको मैच करेंगे। फिर नेक्स्ट पिक्चर है पैरट की। पैरट मतलब तोता। तोता सबको पता ही है, हरी मिर्च खाता है, तो बचपन से हम पोएम में कविताओं में सुनते आ रहे हैं। तो पैरट जो है ग्रीन चिली खाता है। And the last picture is pigeon. Pigeon क्या खाता है बच्चों, पिजन खाता है ग्रेन। ये छोटे छोटे दाने बने हुए हैं, ये पिजन से आप इसको मैच करेंगे। Have you ever noticed that birds fly and walk in different way? क्या आपने ये नोटिस किया बात कि बर्ड जो है उड़ती हैं और जो चलती हैं वो एक अलग तरीका होता है, यानी किसी भी बर्ड का उड़ने का और चलने का जो तरीका होता है वो दूसरे से मैच करता हुआ नहीं होता है, अलग अलग होता है सबका।
Their neck movements also differ, और उनका गर्दन घुमाने का जो तरीका होता है वो भी अलग होता है। The myna moves her neck back and forth with a jerk. मैना जो है बर्ड, वो अपनी गर्दन को आगे पीछे एक झटके से घुमाती है। The owl can rotate its neck backward to the large extent. और जो आउल है वो अपनी गर्दन को जो है बहुत लार्ज एक्सटेंट मतलब पूरे तरीके से पीछे घुमा लेता है। ऐसा पता नहीं चल, जब आउल अपनी गर्दन को घुमा लेता है तो हम ये आइडेंटिफाई नहीं कर पाते कि आउल उल्टा बैठा है कि सीधा बैठा है, मतलब इस तरीके से पूरी गर्दन को अपनी घुमा लेता है। Can you move your neck like the owl? क्या आप अपनी गर्दन को आउल की तरह घुमा सकते हैं? नहीं घुमा सकते हैं, ठीक है। There are some birds which can imitate our voice. कुछ बर्ड्स हैं जो हमारी आवाज को इमिटेट कर, कर सकती हैं, करती हैं। Do you know the name of any such bird? क्या आप ऐसी किसी प्रकार की बर्ड के बारे में या उसका नाम जानते हैं? Draw it picture in your notebook, colour it and write its name. उसकी पिक्चर को ड्रॉ करिए, कलर करिए, उसका नाम लिखिए। तो उस बर्ड में एक हिंट मैं आपको दे देती हूँ, बाकी आप देखिएगा। एक हिंट कौन सी है जो सबको पता है, वो है पैरट। पैरट हमारी वॉइस को इमिटेट करता है। Next question is, go outside and watch how birds walk and move their neck. बाहर जाइए और देखिए कि जो बर्ड्स हैं वो कैसे चलती हैं और कैसे अपनी गर्दन को घुमाती हैं। Look at their feathers and listen to the sounds made by them. उनके फेदर देखिए, उनके जो पंख हैं उनको देखिए और वो जो आवाज निकाल रही है उनको सुनिए। Copy the sound made by three birds. कोई भी तीन चिड़िया का जो साउंड वो निकाल रही है उसको आप कॉपी करिए। Copy their neck movement too, और उनके गर्दन घुमाने के तरीके को भी कॉपी करिए। Ask your friend to guess which word you copied, और अपने फ्रेंड से गैस करने के लिए कहिए कि आप किस बर्ड की कॉपी कर रहे हैं। ये बहुत अच्छा गेम हो सकता है बच्चों, आप लंच में खेल सकते हैं कि भाई आप किसी भी बर्ड की कॉपी करिए और अपने दोस्त से पूछिए कि आप आइडेंटिफाई करो मैं किस बर्ड की कॉपी कर रहा हूँ, और फिर वो बताएगा आपको उसका नाम। इससे आपका ये चैप्टर भी समझ में आ जाएगा और आपका गेम भी हो जाएगा। The feather of birds are of different colours, shapes and size. जो बर्ड के फेदर होते हैं, जो पंख होते हैं, वो अलग-अलग रंगों के, शेप के और साइज के होते हैं। Their feather help them to fly and keep them warm too. उनके जो फेदर होते हैं बर्ड्स के, वो उनको फ्लाई करने में हेल्प करते हैं और उनको गर्म रखते हैं, वार्म रखते हैं। जब ठंड का मौसम होता है या बारिश हो रही होती है, जिस समय टेम्परेचर थोड़ा सा डाउन हो जाता है, उस समय जितने भी बर्ड्स हैं वो अपने फेदर से अपनी बॉडी को गर्म रखती हैं। From time to time birds lose their old feather and new ones grow in their place. समय समय पर बर्ड्स के जो पुराने फेदर हैं वो गिर जाते हैं और उस जगह पर नए फेदर आ जाते हैं। जैसे हम लोगों में होता है, हमारे में क्या होता है, हमारे बाल टूट जाते हैं और उसकी जगह पे न्यू हेयर आ जाते हैं। तो इसी तरीके से बर्ड्स में उनके पुराने फेदर गिर जाते हैं, पंख गिर जाते हैं और नए पंख आ जाते हैं। You must have often seen feather of birds lying around.
आपने जब आप ग्राउंड में या कहीं पार्क में खेलने जाते हैं तो अपने चारों ओर अलग अलग बर्ड्स के फेदर पड़े, पंख पड़े हुए देखे होंगे ग्राउंड में। Collect feathers which you find lying around, और आपके चारों ग्राउंड में जो भी फेदर पड़े हैं उनको आप कलेक्ट कर लीजिए। Study their shape, size, colour and discuss about it. उसकी शेप, साइज और कलर के बारे में बातें करिए अपने फ्रेंड से, अपनी क्लास में। Make the picture of bird in your notebook and paste the feather on it. और जिस बर्ड के वो फेदर हैं उसकी पिक्चर ड्रॉ करिए और उसका फेदर वहां पे पेस्ट कर दीजिए, चिपका दीजिए। एंड राइट इट्स नेम, और उसका नाम लिखिए। Other than birds which are the other animal that can fly. Bird के अलावा और कौन सा एनिमल है जो फ्लाई करता है? बहुत सारे ऐसे भी एनिमल हैं जो बर्ड की कैटेगरी में नहीं आते हैं लेकिन वो फ्लाई करते हैं बच्चों। उनमें से कुछ एग्जाम्पल क्या है, जैसे कि honey bee. Honey bee bird नहीं है लेकिन वो फ्लाई करती है। इसी प्रकार से butterfly, dragon fly, house fly, जितनी भी ये फ्लाई हैं ये बर्ड नहीं है लेकिन ये सब फ्लाई करती हैं। बीटल है, कॉक है, मॉस्किटो है, बग है, ये सब फ्लाई करते हैं। If you could fly like a bird where would you like to go, what else would you do. अगर आप फ्लाई कर सकें, उड़ सकें एक चिड़िया की तरह, तो आप कहाँ जाना पसंद करेंगे और क्या करेंगे? ये इस क्वेश्चन का आंसर बच्चों आपको खुद देना है क्योंकि ये आपकी चॉइस है कि आप कहाँ जाना पसंद करेंगे। कुछ बच्चे कहेंगे कि मैं जू जाऊंगा, कुछ कहेंगे मैं जंगल जाऊंगा, कुछ कहेंगे मैं हेलीकॉप्टर से रेस करूंगा ऊपर उड़ के, कुछ कहेंगे मैं बीचेस पे जाऊंगा। तो इस क्वेश्चन का आंसर आप अपनी चॉइस से यहाँ पे लिखिएगा। Next is what would happen if bird could not fly but only walk on their feet. क्या होगा अगर बर्ड जो है उड़ ना सके, केवल अपने पैरों पर चल पाए? तो क्या होगा बच्चों, अगर ये वो फ्लाई नहीं कर सकती हैं तो they can not go one place to another in search of food. एक जगह से दूसरी जगह खाने की सर्च में जो वो उड़ के जल्दी से चली जाती है ना, उसमें वो नहीं कर पाएंगे। उनको खाने खोजने के लिए उड़ने से उनको बहुत हेल्प मिलती है कि वो एक ग्राउंड से दूसरी ग्राउंड कुछ ही सेकंड में उड़ के पहुंच जाती हैं। लेकिन उनके पैर इतने छोटे छोटे हैं, अगर उनके पास उड़ने की क्वालिटी नहीं होगी, एबिलिटी नहीं होगी उड़ने की, तो वो वॉक करके इतना लंबा डिस्टेंस तय नहीं कर पाएंगी, तो उनको खाने की तलाश करने में बहुत मुश्किल आएगी। नेक्स्ट है लेट्स मेक अ कॉक। आइए कॉक बनाते हैं। ये कॉक बहुत इजी है, इसमें इंस्ट्रक्शन दे रखे हैं, आप इसको बनाइएगा, आपको बहुत अच्छा लगेगा बना के। ये फन एक्टिविटी है। तो बच्चों ये था Chapter 8 जो आज हमने किया। इसमें हमने क्या सीखा? We learn different kind of birds, अलग अलग प्रकार की चिड़ियों के बारे में सीखा। And how they unique in their own way, और सारी चिड़ियां जो है अपने अपने तरीके से कैसे अलग हैं, सबकी चोंच अलग है, सबके उड़ने का तरीका, चलने का तरीका, गर्दन नेक मूवमेंट का तरीका सबका अलग अलग है, लेकिन सभी क्या है, बर्ड हैं। तो ये आज हमने इस लेसन में सीखा। आई होप आपको ये चैप्टर अच्छे से समझ में आया होगा।
इससे रिलेटेड आपको कोई भी प्रश्न पूछना है, कोई भी क्वेश्चन पूछना है, कोई बात आपको नहीं समझ में आई है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। और आपने इस चैप्टर को इतने ध्यान से सुना, इसके लिए थैंक यू सो मच.